अब 4.3 का हम लोग क्वेश्चन वन का ई पार्ट देखते हैं। तो ई पार्ट जो है इसमें हमें बोला गया है Munna subtract thrice the number of notebooks he has from 50, he finds the result to be 8। तो रिजल्ट क्या है? रिजल्ट तो 8 है, ये समझ में हमें आ गया। तो Munna subtract thrice the number of notebooks, अब नोटबुक्स कितनी हैं ये नहीं पता है, तो हम लोग लिख देते हैं let the number of notebooks be x. तो नोटबुक्स का नंबर हम लोग ना एक्स ले लेते हैं। तो हमें देखा कि मुन्ना जो था उसने सब्ट्रैक्ट किया thrice the number of notebooks he has from 50, यानी कि 50 में से, फ्रॉम 50 यानी कि 50 में से उसने thrice the number of notebooks यानी कि तीन गुना, यानी कि thrice the number of notebooks यानी कि एक्स इंटू थ्री से उसने 50 में से माइनस कर दिया तो उसको 8 मिला। अब x की वैल्यू निकालनी है हमें, तो हम लोग क्या करेंगे, ये 50 ट्रांसपोर्टेशन का मेथड इस्तेमाल करेंगे हम। 50 प्लस में था, इधर जाकर के माइनस में हो जाएगा, तो हमारे पास आएगा 50 में से 8 माइनस हो रहा है, तो इसका मतलब 42 बचेगा और साइन बड़े वाले का आता है। ये माइनस थ्री एक्स है, इधर भी माइनस है, इधर भी माइनस है, प्लस हो जाएगा, कट जाएंगे माइनस। अब x के साथ 3 मल्टीप्लाई में है और जब हम ट्रांसपोर्ट करेंगे 3 को आर एच एस में तो 3 डिवाइड में जाएगा और जब हम काटेंगे तो हमारे पास आ जाएगी x की वैल्यू 16, तो सॉरी 12 होता है ना, तो x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 14, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो x की वैल्यू हमारे पास 14 आ गई। तो हमने ट्रांसपोर्टेशन की मदद से सॉल्व किया। एफ पार्ट है देखो, Ibenhal thinks of a number, तो हम उसने जो नंबर सोचा हम उस नंबर को x ले लेते हैं। Let the number be x, let the number be x. If she adds 19 to it, अगर वो इस नंबर में 19 ऐड कर रही है, ठीक है, and divides the sum by 5, और जो सम ऐड करने के बाद आ रहा है उसको पूरे को वो 5 से डिवाइड कर देती है, she will get 8, तो उसको 8 मिलता है, ठीक है। यानी कि इबन बच्ची थी, उसने कोई नंबर है उसमें 19 पहले तो ऐड किया, ऐड करने के बाद उसने पूरे नंबर को 5 से डिवाइड कर दिया, तो उसका आंसर 8 आया। तो हम इसको सॉल्व करते हैं कि भाई नंबर क्या था, वही एक्स को अकेला छोड़ना है क्योंकि 5 डिवाइड में है, जब हम 5 को ट्रांसपोर्ट करेंगे तो 5 मल्टीप्लाई में जाएगा, क्योंकि जब डिवाइड ट्रांसपोर्ट होता है तो वो मल्टीप्लाई बनता है।
ठीक है, तो एट फाइव ज़ा फोर्टी। अब ये जो नाइनटीन है, जब नाइनटीन प्लस में है, प्लस ट्रांसपोर्ट होने के बाद माइनस हो जाता है, तो नाइनटीन इधर जा कर के माइनस हो जाएगा। तो फोर्टी में से नाइनटीन जाएगा तो बचेगा ट्वेंटी वन, यानी कि x की वैल्यू क्या आई, x की वैल्यू आई ट्वेंटी वन, और वो नंबर क्या निकला, नंबर निकला ट्वेंटी वन। अब हम इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट देखते हैं। Anwar thinks of a number, तो अनवर ने नंबर सोचा तो हमने वो नंबर x मान लिया, मान सकते हो। फिर if he takes away seven from five by two of the number, यानी कि five by two of number, five by two of number में से उसने टेक अवे कर लिया, यानी कि निकाल लिया सेवन, टेक अवे कर लिया यानी माइनस कर दिया, उसको रिजल्ट मिला ट्वेंटी थ्री। तो अनवर ने एक नंबर सोचा, उस नंबर को उसने फाइव बाई टू कर दिया, फिर उस नंबर में से उसने सेवन निकाल दिया तो उसको रिजल्ट मिला ट्वेंटी थ्री। तो क्या किया अनवर ने, तो let the number be x, पहले तो यही कर लेते हैं, लेट नंबर बी एक्स। तो एक्स नंबर था, अनवर ने उस नंबर को फाइव बाई टू करा, उसमें से उसने सेवन माइनस कर दिया और आंसर आ गया ट्वेंटी थ्री। तो एक्स की वैल्यू निकालो, तो निकाल लेते हैं। जो माइनस सेवन है वो हम ट्रांसपोर्ट करेंगे तो वो प्लस में बन जाएगा इधर जा करके। ट्वेंटी थ्री प्लस सेवन होता है थर्टी। अब जो डिवाइड में टू था इसको जब हम ट्रांसपोर्ट करेंगे तो ये भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो अब ये बन गया सिक्सटी। अब फाइव मल्टीप्लाई में है एक्स के साथ, इसको ट्रांसपोर्ट करेंगे तो मल्टीप्लाई से ये डिवाइड बन जाएगा, और फाइव वन ज़ा फाइव और फिर उसके बाद फाइव टू ज़ा टेन, तो x की वैल्यू ट्वेल्व आ जाएगी। अनवर ने five by two of a number में से सेवन माइनस किया था तो रिज़ल्ट ट्वेंटी थ्री आया था। तो हमने ट्रांसपोर्टेशन की मदद से x की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। पहले तो हमने सेवन को इधर भेज दिया, फिर हमने टू को भेजा, फिर हमने फाइव को भेजा। तो इस तरीके से, क्योंकि प्लस माइनस हो जाता है, मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाता है और डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाता है इक्वल टू से दूसरी तरफ जा करके। तो ये हो गया हम लोगों का क्वेश्चन वन के सारे पार्ट्स। क्वेश्चन नंबर टू है, the teacher tells the class that the highest marks obtained by a student in her class is twice the lowest marks plus seven और हाईएस्ट स्कोर है eighty seven. What is the lowest score? तो लोएस्ट स्कोर क्या होगा? तो भाई हमें ये बात पता है कि हाईएस्ट स्कोर कितना है और हमें लोएस्ट स्कोर निकालना है, और हमें ये भी पता है कि जो हाईएस्ट स्कोर है वो ट्वाइस द लोएस्ट मार्क्स है प्लस सेवन। तो हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर टू का जो ए पार्ट है, हम हाईएस्ट मार्क्स को ले लेंगे क्या, हाईएस्ट मार्क्स तो हमें बता रखे हैं, हम लोएस्ट मार्क्स को ले लेंगे एक्स, तो हम लिखेंगे let lowest marks be x. तो हमें बता रखा है कि हाईएस्ट मार्क्स जो हैं, हाईएस्ट मार्क्स कितने हैं, 87 हैं। और हमें ये बता रखा है यहाँ पर इक्वेशन क्या है, इक्वेशन यहाँ से स्टार्ट होती है, स्टूडेंट इन हर क्लास इस जो जो हाईएस्ट मार्क्स हैं वो हैं ट्वाइस द लोएस्ट मार्क्स। तो लोएस्ट मार्क्स अगर एक्स हैं तो highest marks twice the lowest marks plus seven है, और हाईएस्ट मार्क्स कितने हैं, 87। तो यानी कि हमारी इक्वेशन बनती है two x plus seven is equal to eighty seven. क्यों? क्योंकि लोएस्ट मार्क्स के ट्वाइस प्लस सेवन है हाईएस्ट मार्क्स, लोएस्ट मार्क्स के ट्वाइस प्लस सेवन है हाईएस्ट मार्क्स। वही ट्रांसपोर्टेशन की हेल्प से हम लोग सॉल्व करते हैं। सेवन इधर प्लस का है और इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा। 87 माइनस सेवन क्या हो जाएगा, 80। अब टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू से दूसरी तरफ जा करके टू हो जाएगा डिवाइड। तो लोएस्ट मार्क्स कितने हैं, लोएस्ट मार्क्स हैं 40। लोएस्ट मार्क्स हमारे पास कितने आ गए, लोएस्ट मार्क्स हमारे पास आ गए 40। तो lowest marks is equals to 40। Simple, बस हमें इक्वेशन बनानी आनी चाहिए और ट्रांसपोर्टेशन बनाना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं आइसोसेलेस ट्राइंगल। देखो आइसोसेलेस ट्राइंगल क्या होता है, एक ट्राइंगल है हम्म, जिसकी दो साइड्स इक्वल होती हैं, वो होता है आइसोसेलेस ट्राइंगल। अगर दो साइड्स इक्वल हैं तो दो एंगल्स भी इक्वल होंगे, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा, यानी कि एक एंगल अलग होगा और दो एंगल सेम होंगे। तो हमें बोला गया है in an isosceles triangle the base angles are equal, मतलब दो एंगल्स इक्वल हैं। वर्टेक्स एंगल जो अलग एंगल है उसकी हमें वैल्यू दे रखी है 40 डिग्री। तो what are base angles of a triangle, तो ये वाले दोनों एंगल क्या होंगे, तो हम इनको एक्स मान लें क्योंकि दोनों सेम हैं तो दोनों के दोनों एक्स हो जाएंगे। और एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है कि सम ऑफ ऑल एंगल्स की वैल्यू होती है 180 डिग्री। तो हम इन तीनों का सम कर देंगे और आंसर हमारे पास आ जाएगा। तो चलो देखते हैं कि कैसे इसकी स्टेटमेंट लिखी जाती है। हम लिखेंगे we know that, we know that sum of angles, sum of angles of a triangle is 180 degree. तो sum of angle of a triangle क्या होते हैं? 180 डिग्री होते हैं। तो जो बेस एंगल है, बेस एंगल बी एक्स, हम एक्स मान लेते हैं बेस एंगल को, और बेस एंगल दो हैं यानी कि दोनों सेम हैं, तो हमारा क्या हो, और एक एंगल की वैल्यू हमें 40 दे रखी है, तो x plus x plus 40 is equals to 180 degree हो जाएगा। क्यों हुआ है ये? क्योंकि ये हमारा ट्राइंगल था, एक एंगल 40 दे रखा है और दो एंगल हमें बता रखे हैं इक्वल है, जिनको हमने x मान लिया है। तो इन तीनों को ऐड जब हम करते हैं तो 180 आता है। ये हमें ट्राइंगल की प्रॉपर्टी पता है। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। x plus x हो जाएगा two x, two x plus forty degree is equals to one eighty degree. अब 40 को इक्वल टू से दूसरी तरफ भेजेंगे, ट्रांसपोर्ट करेंगे, तो 40 प्लस का था, इधर माइनस का बनेगा। 180 में से 40 माइनस करेंगे तो बचेगा 140। x के साथ 2 मल्टीप्लाई में है, ट्रांसपोर्ट करेंगे तो डिवाइड में जाएगा। टू सेवन ज़ा फोर्टीन और ज़ीरो, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी? x की वैल्यू आ जाएगी 70, यानी कि जो दोनों एंगल्स हैं, hence 70 degree is the base angle of isosceles triangle. तो इस आइसोसेलेस ट्रायंगल के जो बेस एंगल्स हैं उनकी वैल्यू है 70 डिग्री। आप चेक कर लो, 70 प्लस 70 प्लस 40, इनका जो सम है वो 180 आएगा। तो हमने चेक भी कर लिया। तो क्या था भाई, आइसोसेलेस ट्रायंगल थे, दो एंगल का हमें सम, दो एंगल बता रखे थे कि आइसोसेलेस है, एक 40 बता रखा था, तो एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प से हम लोगों ने आंसर फाइंड आउट कर लिया। तो ये बी पार्ट आपके सामने है। अब इसका सी पार्ट देख लेते हैं। सी पार्ट में हम लोगों को बोला गया है Sachin scored twice as many runs as Rahul, together their runs fell too short of a double century. तो डबल सेंचुरी कितना होता है? 200 होता है। Too short of a double century का मतलब है कि दो कम रह गए डबल सेंचुरी से। सचिन ने कितना स्कोर किया है? Twice as many as Rahul. तो लेट राहुल ने हम एक्स अगर स्कोर किया है तो सचिन ने कितना किया है? टू एक्स किया है। और इन दोनों के रन मिला करके सेंचुरी से, डबल सेंचुरी से सिर्फ दो कम रहे हैं। तो इक्वेशन बन के आ गई ना हमारी समझ में कि इक्वेशन क्या बनी है हमारी। तो चलो अब हम लोग देखते हैं। सी पार्ट है इसका। तो हमें क्या करना पड़ेगा, राहुल के जो वो है ना स्कोर, उसको एक्स ले लेते हैं। लेट ऐसे करके लिख लो, let Rahul's score be x, ठीक है। सचिन का स्कोर कितना हो जाएगा? सचिन का हमें बता रखा है क्या होगा, सचिन का दुगना है स्कोर, तो सचिन का टू एक्स हो जाएगा। अब हमें बता रखा है कि इन दोनों का स्कोर अगर हम ऐड कर दें तो डबल सेंचुरी से दो कम है। इन दोनों का स्कोर अगर हम ऐड कर दें तो डबल सेंचुरी से इनका स्कोर दो कम है। बस सॉल्व कर दो, टू हंड्रेड माइनस टू क्या हो जाएगा, वन नाइन्टी एट हो जाएगा। X plus two x three x हो जाएगा। अब क्या करेंगे, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो इक्वल टू से दूसरी तरफ जा कर के डिवाइड में हो जाएगा। डिवाइड कर दो, थ्री सिक्स जा एटीन और फिर थ्री सिक्स जा एटीन, तो x की वैल्यू आ गई सिक्सटी सिक्स, यानी कि राहुल स्कोर कितना है, राहुल स्कोर है सिक्सटी सिक्स। सचिन स्कोर कितना हो जाएगा, सचिन स्कोर, सचिन का स्कोर कितना है सिक्सटी सिक्स से डबल, सिक्सटी सिक्स इंटू टू यानी कि वन थर्टी टू। तो सचिन ने तो वन थर्टी टू रन्स बनाए हैं और राहुल ने बनाए हैं सिक्सटी सिक्स। तो यही था हमारा question number three, question number sorry question number two. Question number two के हमने सारे पार्ट्स देख लिए। होपफुली वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो like share and subscribe. Thank you.